नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेंद्र तिवारी और आप देख रहे हैं jyotishmantraa। आज हम diksha app के बारे में जानेंगे कि diksha app को किस प्रकार से डाउनलोड किया जाता है और किस प्रकार से उसमें हम रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, इसके बारे में ये वीडियो है। मैं वीडियो को बहुत ईजीली आपको समझाऊंगा जिससे कि आपको हर एक बात समझ में आएगी। बस ये है कि आपको वीडियो को अंत तक देखना पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ लिखना है D I K S H A diksha. तो देखिए जैसे दीक्षा लिखा, सबसे पहला ऑप्शन जो आ रहा है उसको आप क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे इंस्टॉल लिखा हुआ आ रहा है, तो आप इंस्टॉल को क्लिक कर देंगे। चलिए इस समय हमारा diksha app इंस्टॉल हो चुका है, हम इसको ओपन करते हैं। जैसे हम diksha app में इंटर करेंगे तो सबसे पहले आपसे वो लैंग्वेज पूछेगा कि किस भाषा में आपको इसको ऑपरेट करना है, किस भाषा में आपको चलाना है। तो आपको यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट करना है। आप आप चाहे तो इंग्लिश भी कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि सभी सरकारी जो स्कूल होते हैं वो हिंदी मीडियम के होते हैं, इसलिए आप हिंदी सेलेक्ट कीजिए। हमने हिंदी को सेलेक्ट करके इसको जारी रखेंगे। इसके बाद जैसे आप हिंदी सेलेक्ट करेंगे इसके बाद इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। इसमें तीन ऑप्शन दे रखे हैं, एक शिक्षक, विद्यार्थी और अन्य। आप क्या हैं, आप शिक्षक हैं या विद्यार्थी हैं? तो आप एक शिक्षक हैं ज़ाहिर है, तो आप शिक्षक को क्लिक करेंगे। जैसे आप शिक्षक को क्लिक करते हैं यहाँ पर आता है नीचे बोर्ड चुनिए। सबसे नीचे देखिए आप लिखा आ रहा है बोर्ड चुनिए, तो यहाँ से आपको अपने स्टेट बोर्ड जो भी है आपका है वो चुनना है। क्योंकि मेरा क्योंकि मेरा मध्य प्रदेश स्टेट बोर्ड है तो मैं मध्य प्रदेश स्टेट बोर्ड को चुन लेता हूँ और यहाँ पर नीचे दाखिल के निशान को टिक कर देता हूँ, प्रेस कर देता हूँ। चलिए इसके बाद आपको माध्यम पूछ रहा है कि किस मीडियम में आपको पढ़ाते हैं आप, तो यहाँ पे चलिए तो आपको हिंदी भी पढ़ाते हैं आप, इसलिए हिंदी को क्लिक कर दीजिए और नीचे दाखिल वाला जो ऑप्शन है इसको आप दबा दीजिए। इसके बाद आपसे कक्षा पूछ रहे हैं किस कक्षा को आप पढ़ाते हैं, तो जो भी आपकी कक्षा होगी एक से लगा के बारहवीं तक, तो अब मैंने क्योंकि मैं दसवीं पढ़ाता हूँ तो इसलिए मैंने दसवीं क्लास क्लास को टिक कर दिया है और दाखिल वाले ऑप्शन को मैं दबा दूंगा। इसके बाद मुझे जारी रखना है, इसका मतलब मुझे नेक्स्ट करना है। इस तरह से आप diksha app को डाउनलोड कर सकते हैं। इस प्रकार से diksha app आपके मोबाइल में आ चुका है। चलिए अब हम चलते हैं नीचे। सबसे नीचे देखिए प्रोफाइल लिखा है, तो प्रोफाइल को हम क्लिक करते हैं तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। इसमें देखिए गेस्ट लिखा है, आप गेस्ट तो है नहीं, आप अपना यहाँ नाम डालेंगे तो ये जो छोटा सा एक पेंसिल का निशान लिखा दिख रहा है आप उसको क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपके बारे में जानकारी भरना है यहाँ पे। तो देखिए सबसे पहले तो ये शिक्षक, आप शिक्षक हैं तो आपको ऑलरेडी यहाँ पे टिक बना हुआ आ रहा है शिक्षक का। अब यहाँ गेस्ट के नाम चेंज करना है, यानी आपका क्या नाम है वो यहाँ पे लिखना है। तो जैसे मेरा नाम राजेंद्र है तो मैंने राजेंद्र तिवारी लिख दिया है, ठीक है। इसको मैं राजेंद्र तिवारी लिख दिया। इसके बाद स्टेट पूछ रहा है, स्टेट मध्य प्रदेश है, वो भी सही है। इसके बाद नीचे हिंदी मेरा माध्यम है तो हिंदी भी सही है। इसके बाद कोई डाटा नहीं है तो अब मुझे यहाँ पे सेव करना है, ये मैंने सेव कर दिया। चलिए इस तरह से आपने पूरा इसको चेंज कर दिया। ये तो हो गया यहाँ पर क्या लॉगिन प्रोसेस हम कर रहे हैं। इसके बाद ये नीचे देखिए, सबसे नीचे लिखा आ रहा है लॉगिन, लॉगिन करें, तो हम लॉगिन वाले जो ऑप्शन है इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, इसको दबाएंगे हम। चलिए इस प्रकार का इंटरसेप्ट आएगा जब आप लॉगिन में जाएंगे। तो क्योंकि आप फर्स्ट टाइम पहली बार इस diksha app को लॉगिन कर रहे हैं, diksha app में आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, तो आप सबसे जो नीचे ऑप्शन है यानी लॉगिन विद गूगल, इसके ऊपर जाएंगे। वैसे अगर आपने पहले से इसको इसमें अपना अकाउंट बना रखा है तो आप ऊपर सबसे ऊपर जो दिख रहा है ना आपको इंटर ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर, आप यहाँ से जा सकते हैं अगर आपके पास पहले से ही इसका लॉगिन पासवर्ड है तो, और नहीं है तो आपको नीचे की तरफ जाना पड़ेगा। नीचे देखिए ऑप्शन है, एक तो लॉगिन विथ स्टेट सिस्टम और, और नीचे लिखा है लॉगिन विथ गूगल अकाउंट। तो आप नीचे लॉगिन विथ गूगल अकाउंट से भी जा सकते हैं और लॉगिन विथ स्टेट सिस्टम से भी जा सकते हैं। स्टेट सिस्टम में वो लोग जाएंगे जिनके पास ऑलरेडी स्टेट बोर्ड का जो एक कोड आता है उसके थ्रू जब आप करते हो तो आप स्टेट सिस्टम से जाएंगे, अदरवाइज़ आप नीचे वाले लॉगिन विथ गूगल से भी जा सकते हैं। अब यहाँ पे कोई सा भी आप अपना एक ईमेल चुन सकते हैं, जो भी आपका ईमेल हो उसमें से एक ईमेल कोई सा भी आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पर अपना एक ईमेल डाल देता हूँ। इस तरह से मैं यहाँ पे इंटर कर चुका हूँ। अब यहाँ पे मोबाइल नंबर दर्ज करने के लिए बोल रहे हैं, तो आप यहाँ पे मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। मोबाइल नंबर डाल डाल दिया। अब इसको मैं दाखिल कर सकता हूँ। अब यहाँ पर एक ओ टी पी आएगा, जब आप मोबाइल नंबर डालेंगे तो यहाँ पर एक ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को यहाँ पे आपको डालना है। उसके बाद मुझे दाखिल करना है तो दाखिल कर देता हूँ। इस तरह से मेरा मोबाइल नंबर भी इसमें अपडेट हो चुका है। अब यहाँ पे बोल रहे हैं अकाउंट बहाल करने के लिए ईमेल का पता जोड़ें, तो यहाँ पे जाता हूँ मैं। यहाँ पे मैं ईमेल भी डाल सकता हूँ और मोबाइल नंबर भी डाल सकता हूँ, जो मुझे ठीक लगे वो आप डाल सकते हो। मैं अभी फ़िलहाल यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल रहा हूँ। इस तरह से मैंने अपना मोबाइल नंबर और सारा कुछ इसमें डिटेल डाल दिया है। तो हो गई फर्स्ट मेथड, यानी पहली विधि। इस प्रकार हम बात करते हैं दूसरी मेथड की, दूसरी विधि की। तो अगर आपके पास कोई जीमेल अकाउंट नहीं है तो आप किस प्रकार से इसमें एंटर कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर लिखा है, सबसे लास्ट में जाइए, don't have an account register here. तो आप इसको रजिस्टर here को क्लिक करेंगे। यहाँ पर फुल नेम, आपका नाम पूछ रहे हैं तो नाम बता देते हैं हम, राजेंद्र तिवारी।
ठीक है। इसके बाद मोबाइल नंबर, तो मोबाइल नंबर यहाँ डाल देते हैं हम लोग। इसके बाद हम पासवर्ड इंटर करेंगे, पासवर्ड हो गया। इसके बाद हम कंफर्म पासवर्ड करेंगे। ध्यान रखना है कि पासवर्ड डालते समय आपके पास कैपिटल लेटर भी होना चाहिए और आपके पास कोई भी एक सिंबल भी आपको लेना है और स्मॉल लेटर भी यूज़ करना है, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ पे I understand वाले जो ऑप्शन है उसको हम टिक कर देंगे और रजिस्टर के ऊपर हम क्लिक करते हैं। फिर से यहाँ पे वन टाइम पासवर्ड पूछ रहा है। वन टाइम पासवर्ड के बाद हम इसको सबमिट कर देंगे। देखिए यह आ गया यहाँ पे verification successful, login to continue. अगर आप फिर से लॉगिन होना चाहते हैं तो आप यहाँ से आप लॉगिन हो सकते हो अपने मोबाइल नंबर के थ्रू। तो चलिए मैं अपना मोबाइल नंबर डालता हूँ। अब ये मैंने अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड इंटर कर दिया है। अब मैं यहाँ पे लॉगिन करूँगा। इस तरह से आप मोबाइल नंबर के थ्रू भी आप अपने आप को रजिस्टर कर सकते हो। या फिर से आपसे बोर्ड के लिए पूछ रहे हैं कौन सा बोर्ड है, तो आप बोर्ड फिर से डाल देंगे। यहाँ पे आपका है मध्य प्रदेश बोर्ड, ठीक है, दाखिल करेंगे। इसके बाद माध्यम चुन लेंगे आप, माध्यम आपका हिंदी है, हिंदी को दाखिल करेंगे। फिर कक्षा चुन लेंगे, कक्षा आपकी टेंथ क्लास पढ़ाते हैं आप तो टेंथ क्लास दाखिल कर सकते हैं और यहाँ पे सेव कर सकते हैं, सहज के ऊपर आप टिक कर देंगे। इससे आपके देखिए आपका स्थान और जिला पूछ रहे हैं। आप मेरा स्थान मध्य प्रदेश जिला भोपाल है, तो फिर से मैं दाखिल कर देता हूँ यहाँ पर। इस तरह से आपने फिर से दूसरी तरीके से, यानी कि आपने आपने मोबाइल के नंबर के थ्रू भी आपने इसको रजिस्टर कर लिया है और आपने ईमेल के थ्रू भी आपने इसको रजिस्टर कर लिया है।
आशा करता हूँ कि आपको पूरा वीडियो समझ में आया होगा। अगर किसी प्रकार की इसमें आपको टेक्निकल प्रॉब्लम जा रही है तो आप मुझसे आप मुझसे कमेंट्स के थ्रू पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।